हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। हम इंडियंस पाकिस्तान से बहुत कुछ सीख सकते हैं कि किस तरीके से जब कोई देश बढ़ चढ़कर एक्सट्रीमिज्म को प्रमोट करता है तो उसके क्या नुकसान होते हैं, और खास करके अगर वो एक्सट्रीमिज्म रिलीजियस एक्सट्रीमिज्म हो तो वो कहीं ना कहीं देश को ही तोड़ देता है। किसी टाइम पे पाकिस्तान को ये लगता था कि वो जिस तरीके से रिलीजियस एक्सट्रीमिज्म को बढ़ा रहा है वो सही कर रहा है, और ये सब जो ग्रुप्स हैं वो पाकिस्तान के खिलाफ जो देश हैं उनसे ये बदला लेंगे तो कहीं ना कहीं पाकिस्तान मजबूत होगा। 1947 से, यानी कि जब से पाकिस्तान भारत से अलग हुआ है तब से शायद ही कोई ऐसा महीना होगा जब पाकिस्तान का फॉरेन पॉलिसी इंडिपेंडेंट होगा। आज के डेट में पाकिस्तान में छोटे बड़े इतने सारे आर्म्स ग्रुप बन चुके हैं कि शायद इसको गिन पाना ही मुश्किल है। रिसेंट पाकिस्तान में एक अटैक होता है Balochistan और khyberpakhtunkhwa में, जहां पे छह सिक्योरिटी पर्सनल्स मारे जाते हैं। हालांकि ये न्यूज भी कोई नया न्यूज नहीं है। इस वीडियो में हम पाकिस्तान की मैप से समझेंगे कि एग्जैक्टली पाकिस्तान में जो अटैक्स होते हैं वो Balochistan और khyberpakhtunkhwa में ही ज्यादा क्यों होते हैं। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। किसी भी चीज को समझने का जो बेस्ट तरीका होता है वो होता है मैप की मदद से। पाकिस्तान में चार प्रोविंस है, khyberpakhtunkhwa, पंजाब, Balochistan और सिंध। Balochistan का जो बॉर्डर है वो लगता है अफगानिस्तान के साथ और ईरान के साथ, और यहाँ के जो लोग हैं वो अपने आप को मेन पाकिस्तान के साथ अपने आप को अटैच करके नहीं देखते हैं। Balochistan के जो लोग हैं इनका एक अपना डिफरेंट कल्चर है, इनका एक अपना आइडेंटिटी है। उसके बाद हम बात करते हैं सिंध प्रोविंस का। तो जब पाकिस्तान और भारत बट के अलग हुआ था तो सिंध प्रोविंस में बहुत सारे वैसे लोग थे जो पाकिस्तान से भारत आ गए, वो सब बिजनेसमैन थे। एज ए रिजल्ट क्या होता है कि यहाँ पे वैक्यूम क्रिएट हो जाता है और इस वैक्यूम को फिल करने के लिए यहाँ पे फिर कोई बचता नहीं है। कहने का मतलब है कि अगर किसी एरिया में खूब सारे डॉक्टर्स रहते हैं और अगर किसी कारण वो डॉक्टर्स अगर वहां से निकल जाते हैं तो वो एरिया पूरा खाली हो जाएगा। वो एरिया दोबारा फ्लरिश तभी करेगा जब वो सरकार या जो वहां के जो लोकल अथॉरिटीज हैं वो फिर दोबारा से डॉक्टर्स को वहां पे लाए। लेकिन पाकिस्तान में ऐसा हुआ नहीं। उसके बाद khyberpakhtunkhwa, Balochistan या सिंध प्रोविंस, इन तीनों जगह के जो लोग होते हैं उनका पार्टिसिपेशन पाकिस्तान के पॉलिटिक्स में ना के बराबर है। पाकिस्तान के पॉलिटिक्स हो गया या पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट यानी कि जो उनकी आर्मी है, वहां पे जो मैक्सिमम लोग बैठे हुए वो पंजाब प्रोविंस के ही बैठे हुए। कहने का मतलब है 90-95% जो लोग हैं वो पंजाब प्रोविंस के ही हैं। इससे क्या होता है कि चाहे वो khyberpakhtunkhwa हो या Balochistan हो या सिंध प्रोविंस हो, यहाँ के लोग काफी अपने आप को इग्नोर्ड फील करते हैं। उसके बाद Balochistan पाकिस्तान का सबसे बड़ा प्रोविंस है और ये मिनरल रिच भी काफी है। सेम कुछ देखा जाता है सिंध के बारे में भी, लेकिन क्योंकि पाकिस्तान कभी भी स्कूल, कॉलेजेस, रिसर्च इंस्टीट्यूशंस पे कभी फोकस नहीं किया। एज ए रिजल्ट क्या होता है कि इन सब एरिया में मिनरल्स रहने के बावजूद यहाँ के जो लोग हैं वो काफ़ी गरीब रह गए। अब सिचुएशन इतना ख़राब हो गया कि ये लोग अपने आप को कभी भी कनेक्ट ही नहीं कर पाते हैं पाकिस्तान एज एन नेशन या एज एन कंट्री के साथ में। और पाकिस्तान में क्योंकि जब से पाकिस्तान भारत से अलग हुआ तब से पाकिस्तान में एक भी ऐसा प्राइम मिनिस्टर नहीं है जो अपने पूरे पाँच साल का टेन्योर को वो पूरा किया हो। तो कहने का मतलब है कि पाकिस्तान में सब चीज़ हुआ लेकिन पाकिस्तान में कभी भी डेवलपमेंट नहीं हुआ। एज अ रिजल्ट बहुत सारे फ्रैक्शंस को बनाए गए, खास करके आर्म्ड ग्रुप को बनाए गए, और वो जो सारे आर्म्ड ग्रुप हैं वो क्योंकि पढ़े लिखे तो है नहीं, तो वो वो कहीं ना कहीं जो सरकार है उन्हीं को वो चैलेंज करते हैं और सरकार से ही डिमांड करते हैं कि आप इस एरिया से चले जाएं। उसके बाद फिर आता है चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जो कि Balochistan से होके गुजर रहा था। बलूच लिबरेशन आर्मी ने पाकिस्तान और चाइना का जो सी पैक अग्रीमेंट है या प्रोजेक्ट है उस पर इतने बम मारे कि चाइना को अल्टीमेटली अपने सारे प्रोजेक्ट को बंद कर देना पड़ा। रिसेंट जो अटैक हुआ था पाकिस्तान में वो khyberpakhtunkhwa में हुआ था, जहां पे चाइनीज इंजीनियर्स के ऊपर अटैक हुए थे। हालांकि ऐसे अटैक्स तो कम कह सकते हैं कि जब भी, भी वहां से चाइनीज नेशनल्स गुजरते हैं, उनके बसेस गुजरते हैं, तो हर वक्त उनको ट्रैक किया जाता है और कोशिश किया, किया जाता है अटैक करने का। अब क्योंकि क्या हुआ कि चाइना बहुत ही खफा है पाकिस्तान से और वो ये कह रहा कि जो भी आर्म्ड ग्रुप है आप उनको संभालें, अगर आप उनको नहीं संभालेंगे तो चाइना जो भी फंड दे रखा है पाकिस्तान को या जो प्रोजेक्ट्स बना रहा है पाकिस्तान में उसको वो हॉल्ट कर देगा। एज ए रिजल्ट क्या हो रहा कि मल्टीपल क्रैकडाउन्स किए जा रहे हैं पाकिस्तान के आर्मी और लोकल फोर्सेस के द्वारा। अब क्योंकि ए के फोर्टी सेवन अगर पाकिस्तान के मिलिट्री के पास में है तो ए के फोर्टी सेवन वहां के जो आर्म्ड ग्रुप हैं उनके पास में भी है। कहने का मतलब है कि बराबर के वेपन हैं, जितने लोकल वहां के लोकल सिविलियंस है उतने ही लोकल वहां के पुलिस ऑफिसर्स भी हैं। तो कहने का मतलब है कि एग्जैक्टली सिविल वॉर तो हम नहीं कहेंगे, लेकिन जो रीजनल डिस्प्यूट है, जो रीजनल रिफ्ट है, वो काफी आगे बढ़ चुका है। ये वॉइस ऑफ अमेरिका का आप एक आर्टिकल का स्क्रीनशॉट देख सकते हैं जो कि साल 2023 दिसंबर महीने में है, जहां पे पाकिस्तान यूएस से हेल्प मांगता है पाकिस्तानी तालिबानी को काउंटर करने के लिए। अब 2021 में अगस्त के महीने में तालिबान अफगानिस्तान को कैप्चर करता है। अब तालिबान अच्छा है या बुरा है इस पे डिबेट हो सकता है, लेकिन वैसे लोग जो तालिबान के माइंडसेट से मैच करते हैं पाकिस्तान में, वो लोग भी अब ये कहना शुरू कर दिए हैं कि पाकिस्तान में भी अब इस्लामिक हुकूमत होना चाहिए और Pakistan as an country Sharia law से चलना चाहिए। अब आप इस आदमी को देख के आप सोचिए कि अगर आप इनसे बातचीत करेंगे तो क्या इसे कभी बातचीत समझ में आएगा? तो समझ में नहीं आएगा। अब मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये आदमी बहुत ही बुरा है, ये जिस भी देश का है, पाकिस्तान का है, अफगानिस्तान का है या बॉर्डर रीजन का है, ये सरकार की जिम्मेदारी बनती है कि स्कूल कॉलेजेस को बनाया जाए, ना कि हम किसी भी तरीके का रिलीजियस इंस्टीट्यूशन को बना के वहां पे हम एक्सट्रीमिज्म डाल दें और हम ये कहें कि आप जिस रिलीजन से बिलोंग करते हैं सिर्फ वही सही है। अब जो रिसेंट अटैक हुआ है Balochistan और khyberpakhtunkhwa प्रोविंस में, उसमें एक डीएसपी रैंक का ऑफिसर भी मारा गया है। तो ये बताता है कि किस तरीके से लोकल पुलिस और जो सिविलियंस है उनके बीच में टेंशन बढ़ा हुआ है। और इसके बारे में बाकायदा शहबाज शरीफ का भी ट्वीट आता है और khyberpakhtunkhwa पुलिस भी ट्वीट करके बताते हैं। अब नॉर्मली जैसे कि भारत में भी क्या होता है कि इंडियन नेवी या इंडियन आर्मी अगर कुछ कहते हैं तो वो प्रेस ब्रीफ करते हैं और जो जानकारी होता है उसको शेयर करते हैं। ऐसा ही कुछ देखा जाता है पाकिस्तान के आर्म्ड फोर्सेस में भी, जहां पे उनका एक मीडिया डिपार्टमेंट है जिसको कहते हैं Inter-Services Public Relations. वो मीडिया को ब्रीफ करते हुए ये कहते हैं कि छह security personnel की इसमें जान गई है, जिसमें से एक डीएसपी रैंक का ऑफिसर भी था। और साथ में वो लोग ये भी कहते हैं कि बारह militants थे। अब कहने का मतलब है कि ये जिनको आज मिलिटेंट कह रहे हैं, ये कल को किसी टाइम पे जिहादी हुआ करते थे और पाकिस्तान इनका इस्तेमाल करता था, और आज ये लोग पाकिस्तान के खुद खिलाफ खड़े हो गए हैं। क्यों? क्योंकि ये पाकिस्तान को एज एन कंट्री या एज एन नेशन नहीं देखते हैं। और ये सब के पीछे का जो कारण है वो सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान का जो एस्टैब्लिशमेंट है या जो वहां की सरकार है, सिर्फ वही है। पिछले कई दिनों से पाकिस्तान के जो पुलिस फोर्सेस है अलग अलग प्रोविंस के, वो काफी स्ट्रॉन्ग तरीके से क्रैकडाउन करते हैं। और जो एग्जैक्टली जो घटना घटा है khyberpakhtunkhwa और balochistan प्रोविंस में, पिछले दो तीन दिनों से क्रैकडाउन किए जा रहे हैं। तो इसमें क्या हुआ कि पुलिस और लोग सिविलियंस में क्लैश होते हैं। एज अ रिजल्ट पाकिस्तान का ये कहना है कि बारह मिलिटेंट मारे गए, लेकिन साथ में उनके छह सिक्योरिटी पर्सनल्स भी मारे गए। और साथ में प्रेस को ब्रीफ करते हुए ये भी कहते हैं कि कुछ वेपन्स और एमुनेशंस वगैरह, एक्सप्लोसिव वगैरह बरामद हुए थे मिलिटेंट से। वैसे khyberpakhtunkhwa में अटैक हुआ या balochistan में अटैक हुआ, ये शायद हमारे लिए उतना कंसर्निंग नहीं है जितना कंसर्निंग इसके पीछे का रीजन है। अगर आप मैप में पाकिस्तान को देखते हैं, जो इसका ज्योग्राफिकल लोकेशन है, ये सच में काफी बेहतरीन है। Balochistan एक काफी मिनरल रिच जगह है, सिंध भी काफी मिनरल रिच जगह है, लेकिन जो पाकिस्तान का इकोनॉमी का जो सबसे बड़ा मेन कंट्रीब्यूटर है वो पंजाब ही है। तो कहने का ये मतलब है कि अगर आपके पास रिसोर्स हैं और आप उस रिसोर्स का इस्तेमाल सही से नहीं करते हैं तो कोई फायदा नहीं है कि आपके पास वो रिसोर्स है या नहीं है। अगर सेम ज्योग्राफिकल लोकेशन किसी यूरोपियन कंट्री को मिला होता तो वो अपना इकोनॉमी का बहुत बड़ा हिस्सा टूरिज्म से जनरेट कर रहे होते, लेकिन पाकिस्तान में कोई टूरिस्ट जाता नहीं है। पाकिस्तान सिर्फ और सिर्फ टेररिस्ट टेररिस्ट एक्टिविटीज को प्रमोट करता है। और जब यूएस अफगानिस्तान में इन्वेड किया था, यानी कि घुसा था, तब पाकिस्तान उसको अपना जमीन दिया था अमेरिकन को बेस बनाने के लिए। एज अ रिजल्ट वो यूएस से वेपन्स लेता है, पैसे लेता है। तो ये भी बताता है कि किस तरीके से अगर आपका जो फॉरेन पॉलिसी है वो इंडिपेंडेंट नहीं रहेगा तो इसका नुकसान आपको ही भरना पड़ेगा। जब से अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत आई है दो हज़ार इक्कीस से, तब से रिलेशन जो है पाकिस्तान और अफगानिस्तान में वो बेहद खराब हुए हैं। ईरान का जो बॉर्डर लगता है balochistan से, ये भी एरिया हर वक्त डिस्टर्ब रहता है। अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में जो बॉर्डर है, ये डूरंड लाइन, यहाँ के लोकल इस बॉर्डर को नहीं मानते हैं। तो कहने का मतलब है कि पाकिस्तान के ऊपर छोटे बड़े बहुत सारे आर्म्ड ग्रुप्स के द्वारा खतरा मंडरा रहा है और इसके पीछे का जो रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है वो सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के लीडर्स का ही बनता है। तो इन अ वे हम ये कह सकते हैं कि कभी भी खुद के देश में किसी भी फॉर्म के एक्सट्रीमिज्म को बढ़ावा नहीं देना चाहिए, खास करके रिलीजियस एक्सट्रीमिज्म को तो बिल्कुल भी नहीं। और उसके बाद गन कल्चर जो है उसे बढ़ चढ़कर रोकथाम करना चाहिए ताकि जो सिविलियंस है उनके हाथ में कभी भी गन ना पहुंचे। जब यूएसएसआर अफगानिस्तान को इन्वेड किया था तब बहुत सारे जो लोकल्स थे अफगानिस्तान में हो गया या पाकिस्तान में हो गया, उन सभी को बढ़ चढ़कर यूएस मेड वेपन्स दिए गए थे। यूएस चला गया, यूएसएसआर चला गया, या इनफैक्ट यूएसएसआर खत्म हो गया, लेकिन जो गन का टेस्ट है वो अफगानिस्तान के हाथ में रह गया या वहां के फिजाओं में रह गया। सेम पाकिस्तान में भी देखने को मिला। एज ए रिजल्ट ये लोग एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग से काफी अलग हो चुके हैं, जिनको संभाल पाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है, जो कि दिख भी रहा है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.